कल के मैच के हवाले से बात करने के लिए बहुत कुछ है। सबसे पहले तो Multan Sultans की बैटिंग की बारी आई। हम प्लेयर ऑफ the match से डिस्कशन शुरू करते हैं जो कि Mohammad Rizwan रहे। Mohammad Rizwan की एक तो कैप्टनसी भी बहुत सराही जा रही है, जिस तरह वो अपने बॉलर्स को मोटिवेट कर रहे थे, जिस तरह अपनी टीम को लेकर, और दूसरा ये है कि वो मोस्ट फिफ्टी स्कोर करने वाले प्लेयर्स के लिस्ट में सर फहरिस्त हैं।
देखें <clears throat> Rizwan
उन्होंने सेंचुरी मारी अपनी।
बिल्कुल, और बड़ी ज़बरदस्त इनिंग खेली रिजवान ने।
हम्म
और रिजवान ने स्टेप बाय स्टेप अपनी इनिंग को एक्सेलरेट किया। शुरू से ही आते ही मारधाड़ने की इब्तदाई जो पहले पचास थे उनके सौ में से, वो बड़े ये कह लें कि स्टेडी अंदाज में हुए, कोई इतने बर्क रफ्तारी से नहीं हुए, लेकिन पचास से जो सौ का कन्वर्जन हुआ है उनका, वो सत्रह अट्ठारह बॉलों में हुआ है। तो यानी अगली पचास करने के बाद अगली अट्ठारह गेंदों पे उन्होंने जिस तरह खेला है वो वो कमाल मैसिव परफॉर्मेंस थी।
हम्म
और मेरा ख्याल है कि अक्सर तनकीद करते हैं लोग कि रिजवान ऐसे खेलता है, रिजवान वैसे खेलता है, या बाबर ऐसे खेलता है, वैसे खेलता है।
अच्छा, यहाँ बताओ, वर्ल्ड कप में वाकई क्रिटिसिज्म हो रही थी, लेकिन आपने खुद की ऑब्जर्वेशन नहीं है कि वर्ल्ड कप में वो स्लो खेल रहे थे, अब बहुत उनका तेज है, ऐसा कुछ है?
नहीं, मैं तो हमेशा कहता हूँ कि देखें, नहीं नहीं नहीं, देखें है ना, बात यह है कि आप की बैटिंग की स्ट्रेटजी होती है अपोनेंट को, अपोनेंट की बॉलिंग की स्ट्रेंथ को देखकर, मैच की कंडीशन को देखकर और सूरत हाल से, सूरत हाल के मुताबिक।
हम्म। हम्म।
तेज़ खेलने का मकसद कतई ये नहीं है कि आप आते ही मारधाड़ शुरू कर दें। और जैसी हमारी स्ट्रेंथ है ना, अगर आपके शुरू में मारधाड़ में दो तीन प्लेयर्स, मैं पाकिस्तान टीम की बात कर रहा हूँ, अगर दो तीन अच्छे बैट्समैन आपके मारधाड़ में निकल गए तो पीछे वाले पूरे बीस ओवर भी शायद ना खेल पाए, इस तरह प्रेशर में आ जाते।
हम्म।
तो हमें अपनी जो जो गेम की स्ट्रेटजी है वो मॉडर्न डे Cricket तो खेलनी है, बट अपनी स्ट्रेंथ के हिसाब से और अपोनेंट्स की स्ट्रेंथ को भी देखते हुए उसके हिसाब से हमें प्लान करना है।
हम्म।
हम आंख बंद करके हर गेंद पर छक्का मारने वाला गेम हम नहीं खेल सकते।
हम्म।
जिस तरह बाबर और रिजवान का गेम है उसी तरह अगर खेलते जा रहे हैं, और most of the time success Pakistan को इसी अंदाज से मिली कि आप शुरू के दस ओवर में साठ सत्तर रन करते हैं और आखिरी के दस ओवर्स में आप इनिंग्स को एक्सेलरेट करते हैं कि फिर उसके बाद आने वाले भी, क्योंकि पावर हिटर्स ही आ जाते हैं तो फिर वो भी मारने मारते ही रहते हैं, तो फिर ये पाकिस्तान को एक अच्छा यहाँ एज मिल जाता है। तो मेरा ख्याल है कि यही एक अच्छा तरीका है टी ट्वेंटी खेलने का। शुरू से आते ही अगर आपने मारधाड़ की और उसमें अगर आपने विकेट लूज कर दी तो फिर आप सौ रन भी नहीं कर पाएंगे।
हम्म।
आपको एंकर करने वाले लोग भी टी ट्वेंटी में चाहिए, बेसिक Cricket खेलने वाले, जो क्रिकेटिंग स्किल्स हैं वो तब्दील तो कहीं नहीं होते ना। तो आपके जिसके बेसिक Cricket स्किल सही होंगे वो किसी भी तरह का गेम खेल सकता है। और ऐसे बैटर्स की, ऐसे खिलाड़ियों की ज़रूरत होती है हर जगह टीम में, वही कामयाब होते हैं जिनकी बेसिक क्रिकेटिंग स्किल सही हो।
Well, no doubt he was excellent with the bat in yesterday's match, लेकिन एज अ कैप्टन क्या कहेंगे?
हम्म यार जीतता आ रहा है, जब जीतता आ रहा है एक प्लेयर और कहीं ऐसा लग नहीं रहा कि उसकी टीम कहीं पीछे रही है, तो उसमें उसकी कप्तानी को पे सवाल ही नहीं बनता कोई।
Do you think he is the most? Hmm हम्म।
Clearly is one of the best captain in PSL.
या ट्रू ट्रू और उन्होंने 110 रन स्कोर किए मेरे ख्याल से मार्टिन गप्टिल के बाद Mohammad Rizwan की सेंचुरी हुई है PSL 8 में। सो, तीन फिफ्टी स्कोर करने में थ्री हाफ सेंचुरीज उन्होंने स्कोर किए बहुत अच्छे क्रेडिट्स भी साथ ले जा रहे हैं एज अ कैप्टन भी अच्छा परफॉर्म कर रहे हैं।
फिर सौ रन की पार्टनरशिप भी की उन्होंने बाद में सेंचुरी पार्टनरशिप की।
Yes.
पाकिस्तान के ये सेकंड मोस्ट सेंचुरी पार्टनरशिप वाले प्लेयर बन गए। Thirty four century partnership Babar Azam जिस पे इन्वॉल्व रहे हैं और ट्वेंटी सिक्स सेंचुरी पार्टनरशिप्स में अब रिजवान इन्वॉल्व रहा है।
हम्म
इसके बाद ट्वेंटी फाइव पे शोएब मलिक है जो बड़े बड़े अरसे से खेलते आ रहे हैं। तो आप ये देखें कितनी तेज़ी से ग्रो कर रहे हैं रिजवान और बाबर और इन जैसे प्लेयर की मौजूदगी विकेट पर दूसरे पार्टनर को भी हौसला देती है, जब भी तो इतनी ज़्यादा सेंचुरी पार्टनरशिप बन रही होती है इनके साथ।
हम्म yes. hmm yes yes that's true.